है वोगम बैक टूदी चैनल स्टडी पोर्टल स्टडी पोर्टल पर आप सभी लोग का एक बार फिर से स्वागत है और आज की स्वीडियो में हम डिस्कुस कर रहे हैं पीजिटी हिस्टी का स्लेबस जैसा कि हमने आप लोगों से वादा किया था कि हर एक सब्जेक्ट का हम स् जाएगा सबसे पहले सबसे पहले हम बात करते हैं कि इसके बारे में विकेंसी कितनी है यह मारे स्टी की हिस्ट्री की अगर आप देखी 185 टोटल वेकेंसी है जिसमें जर्णल कैटिग्री में आपकी जो वेकेंसी है वो 78 है 18 EWS के लिए है और बीसी नॉन क्रीमिलिया 49 और 27 सेवन एसी के लिए और 13 है आपकी एस्टी के लिए तो टोटल 185 जो है आपकी हिस्ट्री की वेकेंसी है तो हिस्ट्री से जुड़े हुए सभी इन्फोर्मेशन पाने के लिए अगर आप लोग उसकी तयारी कर रहे हैं तो आप हमें शोचल मीडिया पर फॉलो कर सकते हैं व हो भी इन्फोर्मेशन है आपके एक्जाम से रेलिवेंट नोटीस आता है या एड्मिट कार्ड या कुछ लेवस के बारे में वो सभी अपडेट्स आपको मिलती रहें स्टेडी पोर्टर एक वन स्टॉप सॉलूशन है आपकी सभी टीचिंग नेट्स के लिए सभी एक्ज प्रिंसिपल वाइस प्रिंसिपल एससेस्टेंट कमिशनर सभी लेवल्स को हम यहाँ पर क्यादर करते हैं तो आपको लाइव कोर्सेज रिकोर्ड़ बैचेस टेस्सरीज इंट्रवी बैचेस और अगर आप घर बैठकर सल्ट स्टेडी करने हैं तो नोट्स भी आप हमारे कर सकते हैं क्लासेज जॉइन करने के लिए आप हमारी एप डाउनोड कर सकते हैं जिसका लिंक आपको नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा और यह लिंक आपको एंड्रोइड और आइफोन दोनों पर ही अविलेबल है नोट्स ओडर करने के लिए आप हमारे इस हैल्प्राइन नमपर पर मैं कॉंटेक्ट कर सकते हैं 844-74-10108 नोट्स अपडेटिट स्लेबस के अकोडिंग सारा का सारा स्लेबस को कवर किया जाता है लाइव और रिकॉर्डिर कोर्स के लिए आप हमारी आप डाउनोड कर सकते हैं तो अब स्लेबस के बारे में बात क है आपको जनलर पेपर के बारे में पूरी डिटेल मिल जाएगी तो पिईटी हिस्ट्री के बारे में बात करते हैं सबसे पहला यहां पर है राइट इन सी लाइफ के बारे में इराक 3rd मिलानियम BCE growth of टाउंस की किस तरीके से टाउंस का निर्मान श्रू हो गया पिर उसके डिवाद नेचर आफ अर्ली अर्बन सोसाइटी कैसे कैसे बनी उनकी बारे में क्या विशेस्ता ही थी हिस्टोरियन डिबेट्स ऑंसर ऑफ रैटिंग क्या क्या इस्टोरियन किस डिबेट से वह आपको यहां पर कवर करना है अर्ण सीटी लाइफ के बारे में एन एंपायर अक्रोस थ्री कॉंटिनेंस रोमन एंपायर के बारे में आपको पढ़ना है 27 BCE to 600 CE तक आपको यह कवर करना है इसके बारे में आप क्या क्या पढ़ेंगे पॉलिटिकल इवैलुईशन राजनीतिक व्यवस्ता कैसी थी किस तरीके के लोग थे क्या था हुआ इलक्टी कैसे चलती थी उसके बारे में नेक्स्ट फिर आपका एकनोमिक एक्स्पेंशन कैसे हुआ आर्तिक स्थी कैसी थी किस तरीके के सिक्ष्क्य यह जो चीज़ आप प तो स्लेवरी को लेकर जो दास प्रतादी दास सिस्टम जैसे उसके लिए हिस्टोरियन का क्या व्यू था वो आपको यहां पर कवर करना है नेक्स्ट फिर आपका नॉमेडिक एंपायर्स इसमें जैसे की मंगोल 13-14 सैंचुरी तक तो नेचर क्या था नॉमाडी का फोर्मेशन ओफ एंपायर एंपायर उनके कैसे बने ठीक हैं कॉंसेक्वेंस एंड रिलेशन विद आदर स्टेट दूसरे स्टेट के साथ उनका रिलेशन कैसा था amillio ennes绌 ओरनाइक विदो यूमडीक सोसाइटी और स्टेट फॉर्मेशन और यहां पे ज़ो इतिहास क्या रहे उनके इसको लेकर क्या व्यूस है स्टेट फॉर्मेशन को ले कर उनकी जो सूसायटी एन एकनोम के बारे में टीक है क्या था एकनोमी कैसी थी इसके बारे मैं आप देखेंगे फिर उनमें स्टेट का फोर्मिशन कैसे वा फोर्मिशन आफ स्कवर करना है चर्च यहां पर आगे तो चर्च आप रंड स् Treat scalar Lisum का इसपर इत्याझकार के क्या वीव है वो आपको कवर करने है सो हिस्टोरिकल व्यूज ओन डिकलाइन ओफिडलिजम उसके बाद है आपका चेंजिंग कुल्चरल ट्रांजीशन की कि ट्रेडिशन जो कल्चर चेंज हुआ उसके बारे में यूरोप 14-17 सांचुरी तक न्यू आइडियाज और न्यू ट्रेंट्स तो किस तरीके से क्या था वह आपको देखना है डग कंट्रिबूशन ओफ वेस्ट एश्या पस्चिमी एश्या का क्या कंट्रिबूशन रहा इसमें हिस्टोरियंस व्यूपाइंट ओन दी वैलेडिटी ओफ नोशन यूरोपियन रिनॉसेंस यूरोपियन नोटेशन पर क्य का हिस्टोरियन का व्यूपाइंट सा वो भी आपको यहां पर देखना है उसके बाद आपका डिस्प्लेसिंग इंडिजीनियस पीपल सो नोर्थ अमेरिका और ऑस्टेलिया यहां पर आपका कवर हो जाता है 18-20 सैंचुरी तो यूरोपियन केलोनिस्ट इन नोर्थ अमेरिक आपको यहां पर कवर करना है इसके बाद आपका आता है पार्स तू मोडराइजेशन मोडराइजेशन की तरफ फिर हम बढ़ें तो इस्ट एशिया लेट 19-20 सैंचुरी में यह आपको यहां पर पढ़ना है जिसमें क्या है मिल्टराइजेशन एकोनोमिक ग्रोथ इन जाप जापान में जो इकनोमिक ग्रोथ इसके बारे में चाइन चाइना और कम्यूनिस्ट अल्टरनेटिव यह आपको यहां पर कवर करना है फिर अगे जो मोडराइजेशन वर्ट था इसका मिनिंग था इस पर हिस्टोरियन की क्या डिबेट थी तो वह डिबेट को आपको यहां हम बोलते कि सबसे पहली जो सबयता जहां पर नागरuks अपद्धा हमें देखने को मिली कि कितना अच्छे से मानेजमेंट था सीटी का वह हड़पा संस करते से तो वूह आपको पूरा करना किस तरीके साथ हम दुर किसको बोलते थे पस्ट में भागनी था यह उपर था पुर्वी भाग किस तरीके से हुआ था किस तरिके से सड़के बनी ती इनिर सिस्रम था वो सब यापको यहां कवर करना है कौन-कौन से इंपोर्टेंट जो है लोकेशन से वह आपको यहां पर कवर करनी है story of discovery कि किस तरीके से इसकी शुरुआत हुई तो कौन इसकी सेरी में क्या-क्या जो है यहां पर evidence मिले हडपा sense करती कि वह कवर करने है एक सुट क्या देखनी है कहा से कहा तक आप टढ़ेंगे मोरीय से लेकर गुफ पिरियर तक यह पूरा आपको यहां पर कवर कर लगना करना की राज कर टाउंस के सब्सक्रियोग कैसी तक नोमिक कैसा था उसके बाद है उसके बाद स्टोरी ऑफ डिस्कोवरी की इंस्क्रिप्शन्स जो मिले यहां पर डैसी फॉर्मेंट ऑफ दा स्क्रिप्ट जो स्क्रिप्ट मिली उसको हमने कैसे टांस्लिट किया कौन सी लिपी यूज होती थी उसके बारे में शिफ्ट इंदा अंडरस्टैंडिकल एन इकनोम तो यह इसके बारे में भी आपको पूरा डिटेल में पढ़ना है उसके बाद आपका आता है किंशिप एंड कास्ट एंड क्लास के बारे में जिसमें हमारा अर्ली सोसाइटी सोसाइटी जाती है 600 BCE तक आप कवर करेंगे इसमें आपका ब्रोड ऑवर्विव शोसल हिस्ट्र अब पॉबलीकेशन सफ दी महा बारत महा बारत के बारे में वह आपको कबर करना है इसके बाद क्या है फ्रॉंब दी महाबारता इलस्टेटिंग हाव एडब में यूज़ड वाई एस्टोरियन और महाबारत को कैसे इस्टोरियन ने यूज़ग वह भी आपको यहाँ पर पढ़ना है तो ब्रोड ऑवर्विव इस्ट्री ओफ यहां पर बुद्धिजम जानिजम साची सूप के बारे में पढ़ेंगे एक रिव्यू ऑफ रिलीजियस हिस्ट्री ऑफ व्यदिक रिलीजन्स उसके बारे में पढ़ेंगे क्या-क्या समीतिया थी जानिजम के बारे में पुरानिक हिंदूजम जो था वह सारे आपको करना है उसमें में फोकुस आपका किस पर रहेगा बुद्धिजम और जानिजम पर रहेगा ठीके उसके बाद स्टोरी ऑफ डिसकावरी की किस तरीके से जो साची सूप है या रिप्रोड़क्शन ऑफ स्कुल्प्चर फ्रॉम साची वह सारे यहां पर इंपोर्टेंट जो पर सारे कवर करने उसके बाद आपका टॉपिक आता है थूदी आइज ओफ ट्रैवलर्स तो ट्रैवलर्स के अकोर्डिंग 10-17 सेंचुरी तक पर सेप्शन ऑफ ससाइटी तो यहां पर आप ब्रोड ऑवर्विव देखेंगे आ सारी चीज़ अपनी बुक्स लिखें तो कौन-कौन से इंपोर्टेंट बुक्स हैं कौन-कौन से यातरी किसके शाशन काल में आए वह सारा आप यहां पर कवर करेंगे ट्रैवलर्स के पॉइंट ओफ व्यू से आप यहां पर देखने को करशिश करेंगे हिस्ट्री को स्ट होंगे उसके बाद आपका आता है भक्ति और शूफी ट्रेडिशन बग्ति और सूफी जो ट्रेडिशन आया उसके बारे में सो जो रिलीजियस में चेंज आया वह आपको कवर करना है डिवोशनल टेक्स तो एट टू एटीन सैंचुरी तक कौन-कौन से हमारे पास आपको पढ़ना है कि कैसे बग्ति सूफी जो है कंपोजिशन हुआ कैसे इसको प्रिजर्व किया गया बग्ति सूफी वक्त से क्या-क्या उनके मेजर एक्स्रेट से वह आपको यहां पर कवर करने हैं अगले आपका एन इंपीरियल कापिटल विजे नगर 14-16 सांचुरी त छो थे इरिगेशन फैसलेटी कैसी थी सिंचाई कैसे होती थी वह आप यहां पर कवर करेंगे उसके बाद है रिलेशनशिप बेट्विन आर्टिक्ट्टर और पॉलिटीकल सिस्टम कैसा था कैसा कि से बिल्डिंग सबनी लगी और क्या रिलेशनशिप था आर्किटेक्टर उसके साथ तो वो यहाँ पर आपको कवर करना है स्टोरी ओफ डिसकवरी में अकाउंट ओफ हाउ हमपी वाज़ फाउंड हमपी को कैसे पाया गया कैसे डूना और उसमें क्या-क्या विजुल से बिल्डिंग को लेकर क्या डिनोट करती थी वह आप यहाँ पर करेंगे उसके आप कहता है पीजन्स जमिदार्स एंड दा स्टेट के बारे में तो यहाँ पर आप जो मुगल एंपायर है और जो यहाँ पर अग्रेरियन सोसाइटी है उसके बारे में आपको देखना है 16-17 सेंचुरी तक तो ब्रोड ओवर्वियू में ऐनी अकबरी स्टुक्चर ओफ ए पर आईन अकबरी जो था उसकी ने क्या लिखा है क्या जीजह क्या दिक्षाई है उसके बारे में फिर फिर फ्रॉंदी आईन ने अकबरी वो यहां लाइब कैसी थी जमीदार्स की पीजन्स की आर्टीसियंस की लेट 18th सैंचुरी में यह आप यहाँ पर कवर करेंगे फिर पर्मानेंट सेटलमेंट कैसे हुआ संथल्स पहारे इस उसके बारे में आपको कवर करना है यहाँ आप स्टोरी ऑफ ओफिशल रिकोर्ड में इसके सा यहाँ पर शुरुआत होती है हमारी 1857 की क्रांती की सो 1857 रिवोल्ट और उसके कौन-कौन रिप्रेजेंटेटिव थे यहाँ ब्रोड ओवर्वीव में आप कवर करेंगे कि जो 1857 अठावन की जो हमारी क्रांती है उसमें क्या-क्या इवेंट्स हुए उसके बारे में वीज इसके बारे में फोकस आपको रखना है लखना उपर पिक्चर्स ऑफ 1857 प्रों कंटैंप्ररी अकाउंट्स के बारे में तो कौन-कौन में थे जो मौन पॉइंट्स थे यहाँ पर कौन-कौन जो संतत्रता सेना नहीं की सेरिय से थे क्या वो आपको यहाँ पर कवर करना फिर आगे बढ़ेंगे तो महात्मा गांधी और नेशनलिस्म मौमेंट महात्मा गांधी और उनके जो भी रास्टेवादी हों मेरे मौमेंट थे अंदोलन थे उसके बारे में जैसे की सिविल डिसॉबिनेंस आपका समीन अवग्या अंदोलन और बियोंड ब्रोड ओवर्यू द किये वह सारे आपको यहां पर कवर करने हैं फोकस आपको यहाँ पर किस चीछ पर रखना है महात्मा गांधी एंड़ थी मुमेंट्स जो उनके में तीन मुमेंट थे उन पर और उनका लास्टे इस फाइनस लाय उसके पारे में रिपोर्ट्स फ्रॉप्रॉम्ड तहें फ्रेमिंग दी कॉंस्टिटूशन फिल हमारे सविधान का निर्मान एक शुरुआत हुई एक न्यू एरा की तो दे बिग्णिंग ओफ न्यू इरा ब्रोड ओवर्वीव क्या था दा मेकिंग ओफ बंचीज कहां से लिगई क्यों सविधान की ज़रूरत पड़ी कैसे आजादी का प्रोसेस हुआ इंडिपेंडनेंस और ब्रोड पाकिस्तान बना कैसे शुरुआत हुई आजादी के बाद हमें एक नया देश बनाने की making of the constitution में पूरा process किसने बनाया कौन-कौन important था यहाँ पर वो सारा discuss आपको करना है तो इसमें जो भी constitutional assembly को लेकर debates हुई है वो आप किया जाएंगी from the debates आप यहाँ पर इसको cover कर सकते हो कि यह आपका पूरा का history syllabus है पूरा का पूरा जो आपको यहाँ पर cover करना है अगर आप इसको तयारी कर रहे हैं तो आप नोर्स ओडर कर सकते हैं 8474-10108 हमारे हैल्पने निंबर पर contact करके और अगर आप ओडर करना चाहते हैं तो उसके लिए आप हमारी डाउनलोड कर सकते है study portal academy जो कि android और आइफोन दोनों ही पर से आप अविलेबल है वहां से आप डाउनलोड करके हमारे बैच को जौइन कर सकते हैं नोर्स के लिए आप इस हैल पर call कर सकते हैं तो आज की इस वीडियो में इतना ही दोस्तों फिर में लेंगे नहीं जानकरियों के साथ तब तक धन कर दोस्तों है